नमस्कार दोस्तों, वन इंडिया में मैं प्रशांत आप सभी का स्वागत करता हूं। भारत और इंग्लैंड के बीच दुनिया के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम में चार मैचों की टेस्ट सीरीज का तीसरा मुकाबला खेला जा रहा है। अहमदाबाद के मोटेरा में बने नरेंद्र मोदी स्टेडियम में पहली बार कोई इंटरनेशनल मैच खेला जा रहा है। इस मैच में इंग्लैंड के कप्तान जो रूट ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया था। पहले बल्लेबाजी करने उतरी इंग्लैंड टीम की शुरुआत अच्छी नहीं रही और पहले दो टेस्ट मैचों में शानदार बल्लेबाजी करने वाले डोमिनिक Sibley को Ishant Sharma ने अपने सौवें टेस्ट मैच में बिना खाता खोले ही वापस पवेलियन भेज दिया। आपको बता दें, डोमिनिक Sibley ने जैक क्रॉली के साथ पारी की शुरुआत की और बिना कोई खाता खोले वापस पवेलियन लौट गए। आपको बता दें, पारी के तीसरे ही ओवर में Ishant Sharma ने तीसरे स्लिप पर खड़े रोहित शर्मा के हाथों कैच आउट कराकर डोमिनिक Sibley को वापस पवेलियन भेजा। आपको बता दें, एक आउट स्विंगिंग गेंद थी जिसको डोमिनिक Sibley कवर की दिशा में खेलना चाहते थे, लेकिन गेंद ने बल्ले का बाहरी किनारा लिया और तीसरी स्लिप पर खड़े रोहित शर्मा के हाथों में चली गई। तो रोहित शर्मा ने भी एक आसान सा कैच लपक कर डोमिनिक Sibley को वापस पवेलियन भेज दिया। आपको बता दें, डोमिनिक Sibley ने सात गेंदों का सामना किया, लेकिन वो अपना खाता नहीं खोल पाए। पारी के तीसरे ओवर की तीसरी गेंद पर Ishant Sharma ने डोमिनिक Sibley को वापस पवेलियन भेजा। आपको बता दें, ये Ishant Sharma का सौवां टेस्ट मैच है। वो भारत की तरफ से दूसरे ऐसे तेज गेंदबाज हैं जो सौ टेस्ट मैच खेल चुके हैं। आपको बता दें, इसी सीरीज के दौरान Ishant Sharma ने अपने 300 टेस्ट विकेट भी पूरे किए थे। आपको बता दें, छह ओवर के खेल के बाद इंग्लैंड टीम ने 27 रन एक विकेट के नुकसान पर बना लिए थे। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। तमाम स्पोर्ट्स अपडेट के लिए बने रहें वन इंडिया के साथ।